हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का Pkeducationcore पर। आज हम एक करंट टॉपिक के साथ आपके सामने हाजिर हैं और बात करेंगे Human Development Index, manav vikas sochkang के बारे में। इसका पूरा इंग्लिश वाला वीडियो जिन लोगों को हिंदी थोड़ा कम समझ में आती है वो लोग उस वीडियो को देख सकते हैं, लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा। तो manav vikas sochkang क्या है? जैसा कि आपको टर्म से ही समझ में आ रहा है कि मानव और विकास, विकास किसी व्यक्ति का किस तरीके से हो सकता है, क्या-क्या आयाम है उन चीज़ों के लिए, क्या-क्या डायमेंशंस हैं, उन सभी को बहुत बारीकी से समझने की ज़रूरत है। तभी आप इस इंडेक्स के बारे में जान पाएंगे कि इसको कौन जारी करता है और क्या-क्या जो मेन फैक्टर्स हैं या मेन डायमेंशंस हैं उन कौन-कौन सी डायमेंशंस को रखा गया है। manav vikas sochkang से सीधा सा क्वेश्चन कई बार UPPCS में, UPSC में और अदर स्टेट में पूछा जाता है। या तो भारत की रैंकिंग पूछ ली जाएगी या पूछ लिया जाता है कि इसे कौन जारी करता है, या फिर इसका कई बार फुल फॉर्म पूछ लिया जाता है। बहुत सारे तरीके हैं पूछने के। शीर्ष देश कौन सा है, कौन सा देश टॉप पर है, ये भी पूछा जाता है। भारत के पड़ोसी देशों में भी भारत की स्थिति पूछी जाती है। तो ऐसे तमाम क्वेश्चंस बन सकते हैं manav vikas sochkang से, Human Development Index से, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि आप जहां पर भी अपने नोट्स लिख रहे हो वहां पर आप ये कम से कम आपको तीन पॉइंट तो लिखने ही हैं। manav vikas sochkang में भारत की स्थिति आपको वो लिखना है। दूसरा पॉइंट आप लिखेंगे पिछले साल स्थिति, स्थिति क्या थी, इसको कौन जारी करता है, और एक और कि ये लास्ट जो था, लास्ट टाइम पर एक किस सिचुएशन पे था, कौन सा इसका स्थान मिला हुआ था, ये सारे पॉइंट्स आपको देखने हैं। तो चलिए बिना देर किए हुए इसकी डिटेल को जानते हैं और टॉपिक को पूरा समझने की कोशिश करते हैं कि manav vikas sochkang क्या है, किन किन आयामों पर भार, किन जो आयाम हैं उन पर व्यक्ति का विकास डिपेंड करता है। तो अगर शुरू करें तो हाल ही में हर साल ये UNDP क्या है, अपनी वार्षिक रिपोर्ट को जारी करके HDI human development index report के आधार पर देशों की रैंकिंग करता है, ये देशों को रैंक देता है। एक सौ नवासी देश होते हैं इसमें, और ये जो जितने भी जो इसके पैरामीटर्स हैं उनको देखकर उन देशों को रैंक मिलती है। UNDP इसका अगर फुल फॉर्म की बात करें तो फुल फॉर्म है यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम ने हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार भारतवर्ष 2020 के मानव विकास सूचकांक में एक सौ नवासी देशों के अपने पिछले स्थान से दो पायदान फिसलकर एक सौ इकतीसवें पे आ गया। पिछली वर्ष 2019 में जारी इस सूचकांक में भारत की स्थान जो था वो था एक सौ उनतीस। तो आपको दो पॉइंट यहाँ से मिले, 131 और 129। ये था 2019 में और ये है 2020 में। ज़्यादातर उम्मीद होती है कि यही पॉइंट पूछा जाएगा, लेकिन कई बार एग्जाम में इसका भी स्थिति पूछ लेते हैं।
वर्ष 2020 के लिए HDI report में एक सौ नवासी देशों में HDI दर्जे के आधार पर रैंक दी गई है। इस सूचकांक में अगर मैं बात करूं इस इंडेक्स में, तो नॉर्वे क्या है, टॉप पर है। दूसरे स्थान पर बात करते हैं तो आयरलैंड है। थर्ड पोजीशन पे अगर बात करें तो स्विट्जरलैंड है और अगर फोर्थ पर बात करते हैं तो ये हांगकांग है। पांचवें पर अगर बात करें तो आइसलैंड है। ये टॉप फाइव कंट्रीज हैं। इस श्रेणी में नाइजर सबसे कम रैंक वाला देश है। नाइजर को सबसे कम पॉइंट मिले हुए हैं। भारत के पड़ोसी देशों को मध्यम मानव विकास के साथ, क्योंकि भारत भी, ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि भारत किस श्रेणी में आता है या किस कैटेगरी में आता है, तो मध्यम मानव विकास की कैटेगरी में ये आता है। एक सौ इकतीसवें स्थान पर भूटान एक सौ उनतीस, बांग्लादेश एक सौ तैंतीस, नेपाल एक सौ बयालीस और पाकिस्तान एक सौ चौवन का इनको दर्जा प्राप्त हुआ है। हालांकि भारत के कुछ छोटे पड़ोसी देशों की स्थिति, श्रीलंका और भूटान, इनकी स्थिति भारत से भी बेहतर है। भारत से अच्छी स्थिति दिखाते हैं कौन-कौन? श्रीलंका और भूटान। manav vikas sochkang क्या है, थोड़ा सा इसके बारे में भी जानेंगे। manav vikas sochkang HDI प्रमुख आयामों में औसत उपलब्धि का एक सारांश है, जिसका मतलब क्या होता है, एक लंबा और स्वस्थ जीवन, लॉन्ग एंड हेल्दी लाइफ, ज्ञान कर मतलब नॉलेजेबल और जीवन स्तर का एक सभ्य मानक, <clears throat> decent standard of living living है। तो ये तीन आयाम इसमें के एक लंबा और स्वस्थ जीवन, ज्ञान कर और जीवन का एक अच्छा स्तर और एक सभ्य मानक है। HDI इन तीनों आयामों, जो तीनों डायमेंशंस हैं, इनमें से प्रत्येक के लिए सामान्यीकृत सूचकांकों, नॉर्मलाइज इंडिकेट का ज्यामितीय माध्य मतलब ज्योमेट्रिक मीन है। इस तरीके से ये HDI निकाला जाता है। The Human Development Index is a summary measure of average achievements in key dimensions of human development. A long and healthy life, being knowledgeable and have a decent standard of living. The HDI is the geometric mean of the normalized indi- indicates for each of the three dimensions. तीन डायमेंशंस के जो इंडेक्स हैं, इन चीज़ों को वो देखता है। अब जरा पिक्चर से भी इसको समझने की कोशिश करते हैं। HDI में अगर डायमेंशंस की बात करते हैं तो लॉन्ग एंड हेल्दी लाइफ, जब आप अगर मेंस लिखें और अगर ऐसा कुछ क्वेश्चंस आता है तो मैं, मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि आप ऐसी इमेज बना देंगे तो आपके लिए बहुत अच्छे मार्क्स स्कोर करना आसान हो जाएगा। Long and healthy life, knowledgeable, a decent standard of living, इनमें तीन की पॉइंट्स हैं। इंडिकेटर्स देखिए क्या है, life expectancy of at birth, birth के समय पर क्या लाइफ की एक्सपेक्टेंसी है, और life expectancy index, dimension index की अगर बात करते हैं तो ये है एक्सपेक्टेड ईयर ऑफ स्कूलिंग। अगर नॉलेज की बात करते हैं तो expected year of schooling, mean year of schooling की बात करी जा रही है, इसे ये एजुकेशन इंडेक्स में हो गया। जीएनआई पर कैपिटा, तो ये डॉलर में है, ये जीएनआई इंडेक्स, ये तीनों मिलके क्या बनाते हैं, ये बनाते हैं Human Development Index, मतलब HDI. manav vikas sochkang एक सूचकांक है जिसका उपयोग मानव विकास के आधारों आधार पर देशों के आकलन करने के लिए किया जाता है। HDI सूचकांक देशों के सामाजिक और आर्थिक विकास के स्तर को नापता है, social and economic development. Indicators of HDI, इनके देखते हैं तीन आयाम कौन कौन से हैं, तीन डायमेंशन कौन कौन से हैं। लाइफ एक्सपेक्टेंसी, जीवन प्रत्याशा, शिक्षा और प्रति व्यक्ति सकल राष्ट्रीय आय, मतलब ग्रॉस नेशनल इनकम। जीएनआई से भी क्वेश्चन कई बार पूछे जाते हैं, जीएनआई पर कैपिटा कई बार इसके आयाम भी पूछ लिए जाते हैं। इंडिकेटर्स ऑफ HDI पूछे जाते हैं कि क्या क्या इसके तीन आयाम हैं। manav vikas sochkang जीवन प्रत्याशा, शिक्षा और प्रति व्यक्ति आय संकेतों का एक समग्र आंकड़ा है। इन तीनों आयामों के आधार पर प्रत्येक देश को जीरो से एक के बीच में अंक दिए जाते हैं। अब देखिए किस तरीके से होता है। 0.800 से ऊपर के मानक जो होते हैं को सर्वोच्च मानव विकास के रूप में वर्गीकृत किया जाता है। 0.700 और 0.799 के उच्च मानव विकास में और zero point zero point five five zero से 0.699 को मध्यम मानव विकास के रूप में और 0.500 से नीचे की मानव विकास के रूप में वर्गीकृत किया जाता है। ये निम्न मानव विकास में वर्गीकृत इनको किया जाता है। तो भारत की अगर बात करें तो भारत किसके बीच में आ रहा है? मध्यम मानव विकास के बीच में। भारत ने 2019 में 0.645 मध्य मानव विकास स्कोर किया था, जो 2018 में अपने स्कोर 0.642 से बेहतर था, जो कि भारत के समग्र अध्ययन को जो बेहतर प्रदर्शन है उसको दर्शाता है। रिपोर्ट देख लेते हैं इस टेबल में, इंडिया की रिपोर्ट ये दी हुई है 2019 का क्या वैल्यू है, और ये सारा इसमें आप देख सकते हैं कि क्या-क्या चीज़ें इसमें, क्या-क्या मानक इसमें दिए गए हैं। अब देखते हैं UNDP के रेजिडेंट प्रिजर्वेटिव सको नोदा ने कहा कि भारत की वास्तविक संख्या में सुधार हुआ है। उन्होंने यह भी कहा कि भारत की रैंकिंग में गिरावट का मतलब यह नहीं है कि भारत ने अच्छा प्रदर्शन नहीं किया, बल्कि इसका मतलब यह है कि अन्य देशों ने उससे ज़्यादा बेहतर, ज़्यादा अच्छा प्रदर्शन किया।
अब अगर बात करें जीवन प्रत्याशा में कुछ पॉइंट्स हैं, उनको भी देख लेते हैं। लाइफ एक्सपेक्टेंसी 69.4 2018 से 69.7 और सकल राष्ट्रीय आय प्रति व्यक्ति gross national income per capita 2018 में 6,427 डॉलर से 2019 में 6,681 डॉलर पर भारत के प्रदर्शन में सुधार हुआ। ईयर ऑफ स्कूलिंग की अगर बात करते हैं, ईयर्स ऑफ स्कूलिंग में 12.2 और औसत वर्ष मीन ईयर ऑफ स्कूलिंग 6.5 की पिछली वर्ष की तरह ही रहा, इसमें कोई खास सुधार नहीं हुआ है। HDI की जो अवधारणा थी, सबसे पहले ये भी पूछा जाता है कि किसने प्रारंभ की थी, तो ये अर्थशास्त्री थे पाकिस्तान के महबूब उल हक, इन्होंने इसको प्रारंभ किया था। डॉक्टर हक की मानव विकास पर अनुसंधान और डॉक्टर अमर्त्य सेन जो कि भारतीय अर्थशास्त्री और नोबेल पुरस्कार विजेता हैं कि मानव दक्षताओं और अन्य योगदान के आधार पर वे मानव विकास सूचकांक की मूल अवधारणा का जन्म हुआ। इन दोनों के काम करने से इसका मूल अवधारणा का जन्म हुआ। HDI की पहली रिपोर्ट वर्ष 1990 में संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा प्रकाशित की गई थी। मानव विकास सूचकांक अब कई देशों में एक आधिकारिक सरकारी आंकड़ा बन गया है, ऑफिशियल गवर्नमेंट स्टैटिस्टिक्स बन गया है। इनकी फोटो देख लेते हैं, महबूब उल हक जी ये हैं और इनकी फोटो देखते हैं, ये हैं डॉक्टर अमर्त्य सेन, इनको हम सभी जानते हैं। तो ये पूरा वीडियो था HDI के बारे में जो मैंने आपके साथ डिस्कस किया और इसके जो जो भी मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे वो सभी मैंने आपके साथ डिस्कस किए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ Like कर देना, Share कर देना, चैनल पर नए हैं तो Subscribe कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, नमस्कार।